हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम। और इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 3 करेंगे हम प्रश्नावली 7.2 का। ये फिगर गिवन है आपके सामने और इसमें ये एक समद्विबाहु यानी आइसोसेलेस ट्रायंगल है और इसमें क्वेश्चन में देख सकते हैं दो जो समान बराबर भुजाएँ हैं वो है ए बी और ए सी, ठीक है, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। और बी से ई पर एक लंब डाला जाता है यानी ऑल्टीट्यूड, सी से एफ पे भी एक लंब डाला जाता है और हमें प्रूव करना है, क्या प्रूव करना है कि जो ये लंब हैं वो आपस में बराबर हैं। बीई बराबर एफ सी, बीई बराबर एफ सी, ये हमें प्रूव करना है। क्वेश्चन समझ आ गया। अब इसे हम सॉल्व करना शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले जैसे मैं हमेशा कहता हूं कि दिमाग में सॉल्व कर लेना चाहिए। तो देखो यहां पर सबसे पहली बात कि हम Triangles कौन से लें, तो यहां पे हमें वो ट्रायंगल लेने चाहिए जिनमें ये सारी साइड्स अवेलेबल हों। तो ए बी ए सी ठीक है, बी ई एफ सी, कौन से ट्रायंगल लें जो ये सब कवर करे, तो हम लेंगे ट्रायंगल ए बी ई यानी ये ट्रायंगल, सॉरी हाँ, और ए एफ सी यानी ये ट्रायंगल। तो इन दोनों Triangles को आप ठीक से देखो, हम लेंगे ये दोनों ट्रायंगल। अब इसमें देखो कौन सा नियम लगेगा, ये भी है जरूरी। तो देखो ये साइड और ये साइड बराबर है, यानी इस ट्रायंगल की ये साइड इस ट्रायंगल की इस साइड के बराबर है, ठीक है। उसके बाद चलो एक साइड ठीक है हो गया। उसके बाद देखो इस ट्रायंगल, ट्रायंगल का ये एंगल, देखो आप ये मार्क मत लगाना, मैं बस आपके समझाने के लिए लगा रहा हूं। ये एंगल इस वाले के एंगल के बराबर है क्योंकि दोनों में कॉमन है वो, तो एंगल हो गया। अब इस वाले ट्रायंगल का ये एंगल 90 डिग्री है और इस वाले ट्रायंगल का ये एंगल भी 90 डिग्री है, तो एक और एंगल इक्वल है। अब ये कौन सा नियम है, देखो ये बिल्कुल नियम है, ये ए ए एस करके नियम होता है। ध्यान रखना एक ऑर्डर होना चाहिए, ठीक है। तो कौन सा ऑर्डर है ये, ये है angle angle side angle angle side, okay. तो बस ये हम लेके चलेंगे, ये माइंड में रहेगा हमारे। और अब इसको करना शुरू करते हैं। तो यहां पे सबसे पहले आ, कौन से एंगल की बात करेंगे, एक प्रॉपर ऑर्डर सही होना चाहिए। तो ये एंगल, फिर ये एंगल और फिर ये साइड की बात करेंगे हम। तो ये एंगल और ये एंगल बराबर हैं, तो हम लिखेंगे कि त्रिभुज ए ई बी और त्रिभुज ए एफ सी में, अब इन दोनों में क्या है देखो, यहां पे एंगल ए ई बी बराबर है, यानी ए ई बी बराबर है ए एफ सी के। अब क्यों? क्योंकि दोनों 90 डिग्री हैं, ये दिया हुआ है, दोनों 90 हैं। अब इसके बाद फिर इसके बाद इसकी बात करते हैं तो एंगल ए बराबर एंगल ए दोनों में ही ये बराबर है, ठीक है। आप चाहे एंगल ए लिखो चाहे आप एंगल सी ए एफ लिखो, लेकिन देखो जब भी कोई एंगल ऐसे एकदम अकेला होता है, लाइक यहां पे नहीं, यहां पे कंफ्यूज, अगर आप इसका एंगल एफ नहीं लिख सकते क्योंकि ये भी है फिर ये भी है, लेकिन जो एंगल बिल्कुल अकेला होता है जैसे ये बी है तो आप सीधा एंगल इसको बी लिख सकते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये एंगल ए बराबर एंगल ए, ठीक है। उसके बाद इस वाले त्रिभुज में ये साइड ए बी इस वाले त्रिभुज की एसी साइड के बराबर है। ओके, अच्छा ये इक्वल क्यों है? क्योंकि ये कॉमन है। और ये बराबर क्यों है? क्योंकि ये दिया है, ठीक है, इसमें क्वेश्चन में ही दिया है। वेल, हो गया एंगल एंगल साइड से, तो आप, आप कहेंगे सर्वांग समता के एंगल एंगल साइड नियम से, कौन सा नियम है एंगल एंगल साइड में? हाँ, इस नियम से क्या होगा, ट्रायंगल ए ई बी कॉन्ग्रुएंट है ट्रायंगल ए एफ सी के, और जब एक बार ये कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो गए तो इनके कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स इक्वल होंगे, और इससे आप लिख सकते हैं जो पूछा गया है, यानी बीई बराबर एफ सी के, और केवल आपको बस ये लिखना है कि ये सीपीसीटी से बराबर है, बस, ठीक है। एक बार कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो गए तो सीपीसीटी से बराबर हो जाते हैं, और ये हमारा आंसर आ गया है। ऑलराइट, तो आई होप आपको समझ आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, टेक केयर।